हेलो फ्रेंड्स, देश भर के लाखों छात्र अपने 2021 की बोर्ड एग्जाम्स की तैयारियों में लगे हुए हैं। वहीं मैंने आपको दो दिन पहले कुछ इन्फॉर्मेशन दी थी आपके पीरियडिक टेस्ट के बारे में, आपके प्री बोर्ड एग्जाम्स के बारे में, आपके मिड टर्म एग्जाम्स के बारे में। मैंने आपको बताया था कि सितंबर में आपके एग्जाम्स होने वाले हैं, यानी सितंबर मंथ से आपके एग्जाम शुरू होने वाले हैं। तो ऐसे में सितंबर से लेकर आपके मार्च तक के पूरे पाँच एग्जाम्स आपके स्कूलों में होंगे। इसकी लेकर पूरी कंप्लीट शेड्यूल हमारे पास आई है, यानी कि कौन से डेट में आपके पीरियडिक टेस्ट होंगे, कौन से डेट में आपके pre board one, pre board two होंगे, हाफ ईयरली एग्जाम्स कब होंगे, उसकी डेट कब से कब तक होगी, कितने syllabus आने वाला है, कितना तक syllabus होगा, पूरी कंप्लीट हमारे पास आ गई है। यानी कि मैंने आपको ये साफ साफ क्लियर करके पहले भी बता दिया था कि देश में चाहे सिचुएशन कुछ भी हो, स्कूलें ओपन ना हो, लेकिन आपका syllabus चल रहा है तो आपके एग्जाम्स भी होंगे और आपके एग्जाम्स होंगे। इसी को लेकर सबसे बड़ा उदाहरण आप ये मान सकते हैं कि सितंबर मंथ में जब देश में लगातार केसेस इंक्रीज हो रहे हैं तो सरकार ने जेईई मेंस की परीक्षाओं को करा दिया है। तो इससे साफ साफ आप ये समझ सकते हैं कि आपके एग्जाम्स नहीं रुकने वाले हैं। तो चलिए मैं बिना देर करते हुए आपको सीधा आपको syllabus दिखाता हूँ, यानी कि आपका पूरी कंप्लीट आपको शेड्यूल दिखाता हूँ और बताता हूँ कि आपके कब कब एग्जाम्स होंगे और आपके सितंबर में कौन कौन से एग्जाम होने वाले हैं, मिड टर्म एग्जाम्स कब होंगे, पूरी डेट जानेंगे। तो चलिए वीडियो को कर दीजिए लाइक। वहीं अगर आप कौन से बोर्ड से पढ़ते हैं और आप अपने क्लासेस को नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से ज़रूर बताइए। हमारे पास एक सीट आई है दिल्ली के केंद्रीय विद्यालय स्कूल का, यानी कि ये दिल्ली की होने वाली है बात। वहीं हम अदर स्टेट्स की बात करें तो अदर स्टेट्स के भी यही एक डेट होगा, यानी कि सितंबर में दो तीन डेट आगे हो सकता है, तीन चार डेटें ऐसे पीछे हो सकता है, लेकिन लगभग लगभग यही डेट होगा। क्योंकि पूरी देश भर में जब आपके मिड टर्म एग्जाम्स होते हैं या आपके प्री बोर्ड होते हैं, वो उनकी डेट यानी कि मंथ सेम होती है, डेट आगे पीछे हो सकते हैं। लेकिन आपको ये समझना है कि पीरियडिक टेस्ट वन की यहाँ पे डेट क्या रखी गई है। सबसे पहले यहाँ पे जानिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ क्लास थर्ड से लेकर ट्वेल्थ तक के जो भी छात्र हैं उनका ये पूरा एग्जाम्स होने वाला है, यानी कि सभी क्लासेस इस अंडर में आते हैं। पीरियडिक टेस्ट आपका इसी मंथ में होगा, सितंबर में होगा, सात सितंबर से सोलह सितंबर की इसकी डेट रखी गई है। syllabus क्या होगा, syllabus भी हम साथ साथ जानते चलेंगे। syllabus आपके यानी कि इकतीस जुलाई से आपके यानी मार्च के बाद इकतीस जुलाई से लेकर अट्ठाईस अगस्त तक आपको स्कूलों में जो भी पढ़ाया गया उसका वो पूरी कंप्लीट syllabus होगा। और उसी के बाद यानी कि हम बात करें अक्टूबर में आपके हाफ ईयरली एग्जाम और मिड टर्म एग्जाम। स्टूडेंट्स ध्यान देंगे, दसवीं बारहवीं के स्टूडेंट्स और नौवीं ग्यारहवीं के स्टूडेंट्स, मिड टर्म एग्जाम्स आपके अक्टूबर में होंगे। अक्टूबर में पाँच अक्टूबर से लेकर आपके उन्नीस अक्टूबर, ये केवी की हम बात कर रहे हैं, यानी कि केंद्रीय विद्यालय स्कूल की बात कर रहे हैं। अदर स्कूल्स के भी इसी की डेट के लगभग होने वाला है, अक्टूबर मंथ में ही होने वाला है। इसका syllabus आपको होगा थर्टी सितंबर तक आपको जो भी स्कूलों में अभी तक ऑनलाइन सेशन के दौरान पढ़ाया गया वो सब कुछ आपके मिड टर्म एग्जाम्स में शामिल होंगे। उसके तुरंत बाद मिड टर्म एग्जाम्स के बाद आपको पीरियडिक टेस्ट में शामिल होना है। पीरियडिक टेस्ट जो आपका रखा गया है बारह जनवरी से बाईस जनवरी के बीच में होगा। इसका जो syllabus होने वाला है आपका तीस अक्टूबर से लेकर तीस दिसंबर तक आपके स्कूलों में जो पढ़ाया जाएगा वो चीज़ यहाँ पे पूछे जाएंगे। उसके बाद सेशन के एंडिंग में आपके एग्जाम्स होंगे मार्च में। अब बात करते हैं दसवीं बारहवीं स्टूडेंट्स का एग्जाम्स कब कब होने वाले हैं, क्योंकि उनके पीरियडिक टेस्ट यानी कि प्री बोर्ड एग्जाम्स भी होते हैं, जो उनके बोर्ड एग्जाम से पहले स्टूडेंट्स प्री बोर्ड एग्जाम्स में शामिल होते हैं।
Preboard exams की बात करें तो टेंथ एंड ट्वेल्थ स्टूडेंट्स ध्यान दीजिए 2020 और 2021 का जो सेशन है, यानी कि 2021 से पहले आपके स्कूलों में जो एग्जाम्स होने वाले हैं, प्री बोर्ड का ऐलान यहाँ भी किया गया है। प्री बोर्ड आपके जो होने वाले हैं दिसंबर में, एक दिसंबर से चौदह दिसंबर इसकी डेट है। इस डेट के बीच में आपके प्री बोर्ड वन होंगे और इसके तुरंत बाद यानी कि आपके प्री बोर्ड टू होगा। प्री बोर्ड टू की जो डेट रखी गई है बारह जनवरी से लेकर बाईस जनवरी तक डेट रखी गई है। दोनों प्री बोर्ड की हम बात करें, प्री बोर्ड वन और प्री बोर्ड टू का जो syllabus है पूरी कंप्लीट syllabus आपके आने वाले हैं, क्योंकि एग्जाम्स आपके दिसंबर में होंगे तो आपकी पूरी कंप्लीट syllabus होगी, यानी कि इसी के बेसिस पे उसके बाद तुरंत बाद आप मार्च मंथ की बात करें तो मार्च में आपका 2021 का बोर्ड एग्जाम्स होगा दसवीं बारहवीं स्टूडेंट्स का। तो ये पूरी कंप्लीट शेड्यूल है आपके Preboard एग्जाम्स को लेकर पीडी। तो इसी को लेकर आपके भी मन में कोई क्वेश्चन हो तो आप नीचे जाइए कमेंट सेक्शन में पूछिएगा और अपने स्टेट को लेकर मुझे पूछ सकते हैं, आप अपने बोर्ड एग्जाम्स को लेकर पूछ सकते हैं और इसी रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो नीचे पूछिएगा, क्योंकि आपका हर एक क्वेश्चन मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, वहीं चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। जय हिंद।